Hello good evening students, how you, hope all of you are doing well. स्वागत है आप सभी का टीचर्स और टेट अड्डा के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, जहां आपकी आगामी परीक्षा की करवाई जा रही है तैयारी। तो स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन, ठीक है, that is question number 61। और आज का क्वेश्चन आपके सामने पूछ रहा है कि भाई पॉलीकॉट जो है, ठीक है, ये मिश्रण प्राप्त किया जाता है किससे? नायलॉन और ऊन से, पॉलिएस्टर और ऊन से, नायलॉन और कपास से, या फिर पॉलिएस्टर और कपास से। तो एक बार सारे लोग जल्दी से जुड़ जाइए और सेशन को लाइक शेयर कर दीजिए ताकि आपके और भी दोस्तों को इन्फॉर्म हो जाए। तो आपका जो बेसिकली पॉलीकॉट है वो किससे बना हुआ है? चलिए तो देखिए, पॉलीक्लो-, पॉलीकॉट एक तरीके का ब्लेंडेड फाइबर है। ब्लेंडेड फाइबर मतलब जब आपके एक से अधिक फाइबर्स को, आर्टिफिशियल फाइबर्स को मिला दिया जाए तो ऐसे फाइबर्स को हम क्या बोलते हैं? ब्लेंडेड फाइबर बोलते हैं। इनमें एग्जाम्पल में आते हैं पॉलीकॉट, पॉलीवॉल, ठीक है, टेरिकॉट। तो these are the some examples of blended fibres, ठीक है, सल-, संलग्न रेशे बोले जाते हैं, है ना। तो पॉलीकॉट किसका है? इसमें एक होगा क्या, पॉलिएस्टर, और दूसरा होगा आपका कौन सा, that is cotton. पॉलीवॉल किसका होगा? एक होगा इसमें पॉलिएस्टर अगेन और दूसरा होगा इसमें वूल। टेरिकॉट किसका है? एक होगा इसमें टेरिलीन और दूसरा होगा इसमें क्या, कॉटन, ठीक है। तो जब आपके फाइबर्स को मिला के मिक्स करके आपका नया फाइबर तैयार किया जाए, ऐसे फाइबर्स को हम क्या बोलते हैं? That is आपका ब्लेंडेड फाइबर्स या फिर आपके, ठीक है, मिश्रित रेशे। Answer to this question will be, ठीक है, D will be the right answer, ठीक है। पॉलीकॉट पूछा है तो पॉलिएस्टर एंड कपास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन is, ठीक है, थर्मोसेटिंग या ताप दृढ़ प्लास्टिक कौन से होते हैं? ऐसे प्लास्टिक जो गर्मी देने पे, हीट देने पे शेप चेंज करे, ठीक है, मतलब अपना आकार बदले और ठंडा होने पे, ठीक है, ओरिजिनल अपना शेप को गेन कर ले, वापस से पहले जैसे हो जाए, ऐसे प्लास्टिक को हम ताप दृढ़ या फिर थर्मोसेटिंग प्लास्टिक बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे प्लास्टिक को हम क्या बोलते हैं? ताप दृढ़ या फिर thermosetting plastic. Melamine, polythene, PVC, nylon. PDF कहाँ मिलेगी बेटा? ये बाय भवानी सर दिख रहा है, इसके आगे ईवीएस लगा के सर्च कर लेना।
चलिए, तो बेसिकली आपके थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में बड़े अच्छे अच्छे एग्जाम्पल जो है, ठीक है, ताप दृढ़ में आपके जो अच्छे अच्छे एग्जाम्पल है, एक है आपका बेकेलाइट, एक है आपका मेलामाइन और एक आपका बेसिकली नॉन स्टिक कुकवेयर बनाया जाता है। तो नॉन स्टिक कुकवेयर भी एक तरीके का आपका क्या है, दैट इज थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। तो कोटिंग काई की चढ़ाई जाती है नॉन स्टिक कुकवेयर में, कोटिंग काई की चढ़ाई जाती है। आंसर इसका क्या है, मेलामाइन है। बट नॉन स्टिक कुकवेयर पे कोटिंग काई की चढ़ाते हैं। अपन कहते हैं ना ये ये कोटेड है, क्या कोटेड है, आजकल कारों के ऊपर भी उसकी कोटिंग चढ़ाई जाती है। सब मैथ्स का क्लास कब होता है बेटे? तीन बजे होता है। काई की कोटिंग चढ़ाते हैं, वेरी गुड, ठीक है। काई की कोटिंग होती है, टेफ्लॉन की कोटिंग होती है, ठीक है। तो टेफ्लॉन coated, Teflon is also है one of the example of ताप दृढ़ प्लास्टिक। क्या होते हैं, गर्मी देने पे आकार को बदले बट ठंडा होने पे ओरिजिनल शेप वापस से पुनर्वाली शेप को ले ले, पहले वाली को। दूसरा होता है आपका थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक क्या होते हैं, ठीक है, गर्मी देने पे, हीट देने पे इनका शेप कैसा हो जाता है, विकृत हो जाता है, डिफॉर्म्ड हो जाता है, ठीक है। तो इसमें आता है आपका पॉलीएस्टर, ठीक है, आपका क्या बोलते हैं, पॉलीएस्टर कह रहा हूँ सॉरी, पॉलीइथिलीन, ठीक है, जिसको आप पॉलीथीन बोलते हो, ठीक है। देन आपका बेसिकली क्या बोलते हैं, पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है, टेरेप्थेलेट, ये सारे के सारे आपके कैसे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट थिंग इज खाने पकाने के बर्तनों के हैंडल। आपने अक्सर कार कुकर में एक ब्लैक कलर का हैंडल लगा हुआ देखा होगा, वो किससे तैयार किया जाता है? पॉलीथीन से, पीवीसी से, नायलॉन से या बेकेलाइट से? सीडीपी का क्लास कब होता है बेटा? सीडीपी का शाम को होता है। PVC explain sir, polyvinyl chloride. जब विनाइल क्लोराइड के मोनोमर्स, काफी सारे मोनोमर्स मिला के हमने एक यूनिट बना दी, एक नई पॉलीमर तैयार किया, उसको हम पॉलीविनाइल क्लोराइड बोलते हैं। ज़्यादातर आपके जो तारों के ऊपर जो कोटिंग होती है और जो हमारे पाइप्स वगैरह जो आते हैं वो पीवीसी से बनाए जाते हैं। चलिए very good, answer to this question will be Bakelite से। क्यों बनाए जा रहे हैं भाई? कुकर है, गर्मी एब्जॉर्ब करेगा, तो अगर आपने इनमें से पीवीसी, पॉलीथीन में से कोई भी चीज़ यूज़ करी, वो डिफॉर्म हो जाएगा, उसका शेप डिफॉर्म हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि बेकलाइट डिफॉर्म नहीं हो सकता, आपने इलेक्ट्रिक सॉकेट को जलते हुए देखा होगा, देखा होगा ना, पूरा गल जाता है, बट बहुत हाई हीट चाहिए होती है इन लोगों को गलाने के लिए। बट इन लोगों को लोअर हीट पे भी आपका क्या किया जा सकता है, डिफॉर्म किया जा सकता है। ये इतनी ईजिली डिफॉर्म नहीं होगा, बट हाई हीट अगर मिल जाए तो ऐसी कोई चीज नहीं है जो डिफॉर्म ना हो। पत्थर छोड़ के, पत्थर डिफॉर्म नहीं होते भाई, ज्वालामुखी में पड़े रहते। निम्नलिखित में से किस समूह में सभी सिंथेटिक पदार्थ शामिल है? नायलॉन, टेरिलीन ऊन, कपास, polycot rayon, PVC, polythene bakelite, acrylic रेशम ऊन। साइंस क्लास रोज कल चलता है गुरुजी? हाँ जी, संडे को छोड़ दिया जाए तो संडे जनरली ऑफ होता है, बट कभी कभार संडे को भी ले लिया जाता है। बताइए कि इनमें से आपका सिंथेटिक फाइबर का सेट कौन सा है, युग्म कौन सा है? ये आपको ऑनलाइन में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, जब ऑनलाइन आपका हुआ करता था CTET. देखिए नायलॉन सिंथेटिक है, टेरिलीन सिंथेटिक है, ऊन आपका नेचुरल होता है, है ना, ऊन नेचुरल है, पॉलीकॉट सिंथेटिक है, रेयॉन सिंथेटिक है, पीवीसी सिंथेटिक है, पॉलीथीन सिंथेटिक है, बेकलाइट सिंथेटिक है, ठीक है, तो C will be the right answer. Acrylic synthetic है, रेशम नेचुरल है, ऊन नेचुरल है, तो सी इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। कितने क्वेश्चन हो गए हैं बेटा? चार क्वेश्चन हुए अभी। नेक्स्ट थिंग इज, वह सामग्री जो आमतौर पर रसोई घर के कंटेनर बनाने के लिए उपयोग की जाती है। हमारे घर में, ठीक है, जो आपने देखा होगा दालों के आजकल प्लास्टिक के डब्बे आते हैं, या, या फिर आपका जो क्या बोलते हैं टिफिन वगैरह लंच बॉक्स आता है, वो एक मटेरियल का बना हुआ है, पीवीसी का, एक्रेलिक का, टेफ्लॉन का या फिर पीईटी का। मेरी क्लास का टाइम बेटा शाम को पांच बजे। चलिए, तो हमारे घर में बेसिकली क्या यूज किया जाता है, ठीक है, पीईटी यूज किया जाता है, that is polyethyl terephthalate, polyethyl polyethyl terephthalate. तो पीईटी के आपके क्या होते हैं, बर्तन होते हैं। D will be the right answer. नहीं बेटा, टेफ्लॉन वहां यूज करोगे जहां आप नॉन स्टिक कुकवेयर की बात करोगे।
जब भी नॉन स्टिक आ जाए तो आंख बंद करके टेफ्लॉन लगा देना, ठीक है अंजू सक्सेना जी, ठीक है। तो जब भी नॉन स्टिक लिखा हो, मतलब ऐसा चिकनाई रहित बर्तन जो लिखा हो, वहां पे आप बेसिकली आंख बंद करके क्या बना सकते हो, ठीक है, टेफ्लॉन लगा सकते हो। बट बात चल रही है किसकी, जो कंटेनर वगैरह आते हैं जिनमें दालें रख रही हो, ठीक है, आपका बोलते हो क्या बोलते हैं, चीनी रख रहे हो, ठीक है, आपका चावल रख रहे हो, वो आपका क्या होता है, पीईटी। सर इसमें पैड़ा के क्वेश्चन भी इंक्लूड करिए, जल्दी जल्दी करेंगे। साइंस के क्वेश्चन कितने आते हैं एग्जाम में? थ्योरी से आते हैं 20, पेडागोजी से आते हैं 10। ऐसे ही आपका मैथ्स में थ्योरी से आते हैं 20, पेडागोजी से आते हैं 10, तब जाके 60 नंबर का बनता है। काली कढ़ाई <laughs> अब काली तो जलने से भी हो सकती है ना। धातुएं आमतौर पर तनु अम्लों के साथ प्रक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर। इस टाइम पे ही चलती है साइंस। हाँ जी, इस टाइम पे ही चलती है साइंस। तो metal generally react with dilute acid to produce hydrogen gas. Which one of the following metal does not react with dilute hydrochloric acid? चलिए देखिए, सबसे पहली चीज, एक चीज याद रखिएगा, ठीक है, मेटल्स जनरली आपका रिएक्ट करती है किससे? एसिड के साथ, और आपका बन जाता है क्या, कोई भी सॉल्ट बना देती है ये, और साथ ही साथ में आपका हाइड्रोजन गैस भी बना देती है, ठीक है। एक बहुत अच्छा एग्जांपल अगर ले ले, मैग्नीशियम की रिएक्शन करवा दीजिए किससे, HCl के साथ, ठीक है, तो ये आपका MgCl2 और हाइड्रोजन आपका निकल जाएगा। बट एक ऐसी एलिमेंट है जो कि आपकी बेसिकली रिएक्ट नहीं करती। Answer is copper. Reason is due to its low reactivity, अपनी कम अभिक्रियता की वजह से जनरली ये डाइल्यूट HCl के साथ रिएक्ट नहीं कर पाती है, ठीक है। Answer to this question will be D will be the right answer. अच्छा ये बताओ, ये तो पता लग गया तुम्हें, मेटल्स सॉरी नॉन मेटल्स अगर एसिड के साथ रिएक्ट करवाई जाए तो क्या बनेगी? Non metals react with acid to form, non metals react with acid to form.
हाइड्रोजन से नीचे है कॉपर, इसलिए रिएक्ट नहीं करेगी। हाँ जी, चलिए, तो याद रखिएगा नॉन मेटल्स आपका रिएक्शन नहीं करती हैं किसके साथ, एसिड्स के साथ। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन ठंडे पानी के साथ तीव्रता से प्रतिक्रिया करता है? देखिए सबसे पहले आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद होनी चाहिए, क्योंकि इसके बेसिस पे कई सारे क्वेश्चन केमिस्ट्री के हो पाएंगे अगर आपको यही याद नहीं होती, ठीक है। ठीक है, तो sodium, oh sorry, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, ठीक है, मर्क्यूरी, ठीक है, सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम। ये आपकी सीरीज है जिसमें सबसे ज्यादा रिएक्टिव, मोस्ट रिएक्टिव कौन सा है, ठीक है, सोड-, सोडियम कह रहा हूं, पोटेशियम है, और लीस्ट रिएक्टिव कौन सा है, प्लेटिनम है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव आपका कौन सा है, that is most reactive is potassium, ठीक है। आपको कोल्ड हो जाएगा, टोपी लगा के आया करें, ठीक है। तो most reactive is potassium, least reactive is, ठीक है, प्लेटिनम। अब देखो ये याद कर लो, ये याद कर लो क्योंकि इसी के बेसिस पे आप रिएक्टिविटी सीरीज के क्वेश्चन कर पाओगे, ठीक है। तो कैसे याद करोगे, केदारनाथ का माली आलू जीरा फीके पकाता है, ठीक है। हम्म, कुकर और, सॉरी, कुकर मेरा आग और पतीला, ठीक है, एच जी क्या होता है, मर्क्यूरी, तो इसको आप क्या बोलोगे, कुकर मेरा आग और पतीला, ठीक है। तो केदारनाथ का माली आलू जीरा फीके पकाता है, कुकर मेरा आग और पतीला, ठीक है। अब देखो, which of the following reacts with cold water vigorously, sodium और पोटेशियम कोल्ड वाटर से विगरसली रिएक्ट करती है, याद कर लेना, ठीक है। कोल्ड वाटर के साथ सोडियम और पोटेशियम विगरसली रिएक्ट कर लेती है। कैल्शियम आपका कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करती है बट नॉन विगरसली, ज्यादा मतलब खतरनाक वाली रिएक्शन नहीं है ये, ठीक है। मैग्नीशियम आपका हॉट वाटर के साथ रिएक्शन शो करता है, ठीक है, इसको गर्म पानी चाहिए, ठीक है। एल्युमिनियम, जिंक और आयरन, ठीक है, एल्युमिनियम, जिंक और आयरन ये आपका बेसिकली स्टीम के साथ रिएक्ट करते हैं, इनको हॉट वाटर भी नहीं चाहिए, इनको क्या चाहिए, स्टीम चाहिए। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, that is B will be the right answer. Is that clear? Is that clear? इसके बाद वाले जनरली आपकी वाटर के साथ रिएक्शन नहीं शो करते। किसके बाद वाले, ठीक है, आयरन के बाद वाले। तो याद रखना, ठीक है, कोल्ड, कोल्ड के साथ विगरस रिएक्शन आ रही है तो ऑप्शन में या तो आपका क्या होना चाहिए, ठीक है, पोटेशियम होना चाहिए या फिर ऑप्शन में सोडियम होना चाहिए, ठीक है। कोल्ड के साथ नॉन विगरस मतलब बहुत ज्यादा अप, आ, क्या बोलते हैं, खतरनाक रिएक्शन नहीं है, वो कैल्शियम के लिए होगी। को आपका हॉट वाटर के साथ बोल रहा है तो वो मैग्नीशियम से रिएक्ट करेंगे, और अगर आप स्टीम के साथ बोल रहे हैं तो एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन के साथ रिएक्ट करवाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह धातु जो तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड के घोल के साथ प्रतिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। कहने का मतलब है ऐसी धातु जो एम्फोटेरिक नेचर की है, उभयधर्मी है, ठीक है, कि एसिड के साथ रिएक्ट करती है तब आपका क्या कर रही है, ठीक है, तब भी हाइड्रोजन गैस निकाल रही है, और बेसिस के साथ रिएक्ट करके भी हाइड्रोजन गैस निकाल रही है।
General science six to tenth की थ्योरी क्लास पेड में क्या टाइमिंग है? अभी बेटा एक दो दिन में स्टार्ट होगी, उसके लिए मैं टाइम स्लॉट ढूंढ रहा हूँ, जैसे ही टाइम स्लॉट मिल जाएगा एक दो दिन में स्टार्ट हो जाएगी। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, ऐसी धातु है आपकी कौन सी, that is aluminium, C will be the right answer. ठीक है, तो एल्युमिनियम आपकी एम्फोटेरिक नेचर की है, दोनों के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस निकालेगी। नेक्स्ट थिंग इज, सामान्यतः धात्विक ऑक्साइड क्षारीय होते हैं और अधात्विक ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं। ठीक है, कह रहा है आपका, ठीक है, अगर आपका कैल्शियम ऑक्साइड है, कैल्शियम क्या है, धातु है और ऑक्साइड है, तो ये आपका कैसा नेचर का होगा, बेसिक नेचर का होगा, क्षारीय होगा। ठीक है, और अगर आपका CO2 है, ठीक है, ये कार्बन है, ये ऑक्सीजन है, तो ये आपका कैसा नेचर का होगा, एसिडिक नेचर का होगा, अम्लीय नेचर का होगा। पानी में निम्नलिखित में से किस ऑक्साइड का घोल नीले लिटमस का रंग लाल में बदल देगा? ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड का, आयरन ऑक्साइड का, मैग्नीशियम ऑक्साइड का, कॉपर ऑक्साइड का। तो पानी के अंदर generally metallic oxide are basic and non metallic oxides are acidic in nature. Solution of which of the following oxides in water will change the color of the blue litmus to red? Answer to this question will be, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, A will be the right answer, sulphur dioxide. ठीक है, देखिए आयरन मेटल है, कॉपर मेटल है, ठीक है, मैग्नीशियम मेटल है, मेटल्स कैसे होते हैं, बेसिक ऑक्साइड होते हैं। ठीक है, सल्फर आपका नॉन मेटल है, सल्फर कैसा होगा, एसिडिक ऑक्साइड होगा, अम्लीय होगा। ठीक है, ये तो पता है कि नहीं कि सल्फर नॉन मेटल है, ये पता है कि नहीं, कैसे पता करते हो मेटल नॉन मेटल। ठीक है, तो सल्फर आपका कैसा है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड से, ठीक है, मतलब एसिडिक ऑक्साइड है, तो एसिडिक ऑक्साइड ही ब्लू लिटमस को रेड लिटमस में चेंज कर पाएगा। ठीक है, A will be the right answer. Clear है? नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा संपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों का युग्म है? कोयला और मिट्टी, हवा और सूरज की रोशनी, ठीक है, जल और पेट्रोलियम, ठीक है, वन्य जीव और खनिज। एक मिनट, क्वेश्चन में कुछ डाउट लग रही है। निम्नलिखित में से कौन सा संपूर्ण, संपूर्ण नहीं, निम्नलिखित में से कौन सा क्षयकारी प्राकृतिक संसाधनों का युग्म है? ठीक है, कोयला और मिट्टी, ठीक है, और हवा और सूरज, ठीक है, जल और पेट्रोलियम, ठीक है, वन्य जीव और खनिज।
तो कौन सा इसमें से ऐसा प्राकृतिक संसाधन का युग्म है जो क्षयकारी है, मतलब जो खत्म हो जाएगा, एग्जॉस्टेबल, एग्जॉस्ट हो रहा है मतलब खत्म हो रहा है, इनएग्जॉस्ट मतलब खत्म नहीं हो पाएगा। तो देखो कोयला खत्म हो सकता है, कोयला खत्म हो सकता है भाई, यूज करना चालू कर दो सब, ठीक है, पेट्रोल बंद कर दो, यूज करना चालू कर दो, खत्म। पर यह मिट्टी मेरी माँ है, और यह मिट्टी ऐसा नहीं होती, इसकी वेदरिंग होती रहती है, बड़े बड़े पत्थरों के साथ हवा काटती है जब, तो हवा क्या करती है, काटते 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 में पत्थर को तोड़ती रहती है और मिट्टी बनाती रहती है। इस प्रोसेस को पीडोजेनेसिस कहते हैं। क्लियर? ठीक है, हवा खत्म नहीं हो सकती, भले ही आपका कुछ भी हो, हवा नहीं खत्म हो पाएगी। सूरज की रोशनी खत्म होने में बिलियंस ऑफ ईयर्स है। ठीक है, जल खत्म नहीं हो सकता। आपकी धरती पे क्या है, ये धरती पे सेवेंटी, सेवेंटी वन परसेंट वाटर है, ट्वेंटी नाइन परसेंट लैंड है, वन ये खत्म हो सकते भाई। जानवर चटका दो, मिनरल्स खत्म कर दो। D will be the. SMS नहीं आती आपके सर क्लास का, याद कर लो टाइमिंग पांच बजे, एसएमएस आए ना आए तुम आ जाना। नेप्थलीन बॉल्स को तारकोल से प्राप्त किया जाता है, इसका उपयोग किया जाता है मच्छर विकर्षक में, मधुमक्खी विकर्षक में, कीट प्रतिरोधी में या सांप प्रतिरोधी में। तो जो नेप्थलीन बॉल्स आप सब लोगों के घर में कपड़ों में बेसिकली क्या डाली जाती है, नेप्थलीन बॉल्स डाली जाती है, ठीक है, ताकि आपका एक कपड़ा होता है कीड़े का जिसको हम बोलते हैं सिल्वर फिश, ये कीड़े खाता रहता है, ठीक है, ताकि आपका दूर रहे। C will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से सही कथन चुने। पाइप के माध्यम से प्राकृतिक गैस का परिवहन करना मुश्किल है। प्राकृतिक गैस का नुकसान यह है कि इसका उपयोग सीधे घरों में जलाने के लिए नहीं किया जा सकता। प्राकृतिक गैस को संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में उच्च दबाव में संग्रहित किया जा सकता है। प्राकृतिक गैस का उपयोग, ठीक है, बिजली उत्पादन के लिए नहीं किया जा सकता। तो choose the correct statement from the following. It is difficult to transport the natural gas through pipe. The disadvantage of natural gas that it can not be used directly for burning in homes. Natural gas is stored under high pressure as a compressed natural gas. Natural gas can not be use for power generation. कौन सा इसमें से सही है? Very good, C will be the right answer. प्राकृतिक गैस को, ठीक है, हम क्या करते हैं, बोलते हैं ना कंप्रेस नेचुरल गैस, सीएनजी, तो सीएनजी के रूप में यूज कर रहे हैं, ठीक है, और ये अंडर हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर पे कंप्रेस करी जाती है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित कथनों के सामने सही या गलत लिखे, ठीक है, मतलब आपको ये बताना है ये ट्रू है या फिर ये फॉल्स है। क्लियर है? हवा में ऑक्सीजन एक समाप्त होने वाला प्राकृतिक संसाधन है, सही है गलत है? ट्रू डालू फॉल्स डालू? आपको ये बताना है सही है गलत है। हवा में जो ऑक्सीजन है वो खत्म हो जाएगी, ट्रू है फॉल्स है? सही डालू गलत डालू? वेरी गुड, फॉल्स, गलत है, ठीक है। वे संसाधन जो प्रकृति में असीमित मात्रा में मौजूद है समाप्त होने योग्य प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं, ठीक है। मतलब कह रहा है आपका कि ऐसे संसाधन, ऐसे रिसोर्स जो अनलिमिटेड क्वांटिटी में है, वो एग्जॉस्टेबल है, वो क्षयकारी है, वो खत्म हो जाएंगे। सही है गलत है? सही है गलत है? वेरी गुड, अगेन फॉल्स, ठीक है। वन्य जीव एक संपूर्ण, संपूर्ण नहीं, क्षयकारी, वन्य जीव एक क्षयकारी प्राकृतिक संसाधन है। मतलब जो वाइल्ड लाइफ है, जो हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की है, ठीक है, वो सारे के सारे लोग चटक जाएंगे। सही है गलत है? सही है गलत है? सेकंड ट्रू है, चल very good, true, third is true, ठीक है। उच्च तापमान और दबाव में मृत पौधे धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित होते हैं, सही है गलत है? कोयला कैसे बनता है? जब हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे कोई भी डेड बॉडी या डेड रिमेन्स आपका फॉसिलाइज होने लगे और उसका कार्बनीकरण होने लगे, तो वही आपके विभिन्न, देखो इनिशियल में क्या होता है, सारे कोयले एक ही प्रकार के होते हैं, पीट होते हैं। इनिशियल में सारे कोयला क्या हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे क्या बन जाता है, पीट बन जाता है। अब क्या होता है, इसमें एक प्रक्रिया लगती है कार्बनीकरण, ठीक है, मतलब कार्बन की मात्रा बढ़ना। इसमें आपका अभी 20 से 30% कार्बन है। अगर प्रेशर टेम्परेचर पे कार्बनीकरण होता गया होता गया होता गया, 35 से 40% कार्बन हो गया, तो यही आपका कोयला लिग्नाइट बन जाता है, ठीक है। अगर हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे कार्बनीकरण होता गया होता गया होता गया, ये पीट पे कार्बन की अमाउंट हो गई कितनी, 60 से 70, तो यही कोयला आपका बिटुमिनस कहलाने लगता है। पीट ही आपका क्या बन जाता है, बिटुमिनस बन जाता है। अगर यही कोयले में अगर आपका 55 से 60% हो, 55 से 60% हो, तो ये सब बिटुमिनस भी कहलाता है, एक बीच में और आता है, सब बिटुमिनस, उप बिटुमिनस। और अगर यही कार्बन की अमाउंट 70 से 90% आ जाए तो यही कोयला आपका सबसे फाइन कोल बन जाता है, एंथ्रासाइट। तो ये तो बिल्कुल सही बात कह दी है इसने, मजाक क्या किया उसने, सही तो बोल रहा है, ट्रू है, ठीक है। सीएनजी पेट्रोल और डीजल की तुलना में कम प्रदूषणकारी है, सही है गलत है? सर हर दिन 5 बजे होती है क्या? हाँ जी। सीएनजी पेट्रोल और डीजल की तुलना में कम प्रदूषणकारी होती है, बिल्कुल सही बात है, ट्रू। आगे बढ़ जाए तो इसका फॉल्स है, सेकंड का फॉल्स है, इसका ट्रू है, इसका ट्रू है, इसका ट्रू है। चलो, निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? केरोसिन, बायोगैस, एलपीजी या पेट्रोल? देखिए सबसे ज्यादा ऊष्मीय मान, कैलोरिफिक वैल्यू, ऊष्मीय मान, सबसे ज्यादा ऊष्मीय मान आपका हाइड्रोजन का होता है, ठीक है। कितना होता है? किलोग्राम पर किलो, ओह उल्टा लिख दिया, किलोजूल पर किलोग्राम। कि एक किलोग्राम अगर हाइड्रोजन जलाओगे तो 1.5 लाख किलोजूल एनर्जी निकलेगी, ठीक है। अब आपको यह बताना है इनमें से सबसे ज्यादा किसका है। सर नोटिफिकेशन बहुत लेट में मिलता है। राजी कौर तुम पहले से ही 5 बजे बैठ जाया करो, तुम्हें पता है 5 बजे क्लास स्टार्ट होनी है, 5 बजे नहीं हो रही है तो पाँच सात पाँच पाँच तक तो हो ही जाएगी। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। तो सबसे ज्यादा किसका है इसमें से, ये आपको बताना है। पेट्रोल का है, अच्छा, मतलब तुम लोग एनसीईआरटी नहीं पढ़ रहे हो। एनसीईआरटी पढ़ रहे हो? सर साइंस की पेडागोजी की क्लास कब लेंगे आप? इसी में चालू करवा दूंगा, रुक जाओ, पहले मेरे को थोड़ा सा बेस तो बनाने दो, तब तो तुम पेडागोजी के क्वेश्चन कर पाओगे। देखो आपकी एनसीईआरटी में एक चैप्टर है, ठीक है, कोल एंड पेट्रोलियम, क्लास 8 की एनसीईआरटी में, ठीक है। उसमें अलग-अलग फ्यूल का कैलोरीफिक वैल्यू दी गई है। कैलोरीफिक वैल्यू को किलो जूल पर किलोग्राम में मापा जाता है। पहली चीज तो ये याद रख लेना। सबसे पहले आपका दी गई है गाय का गोबर, काउ डंग, ठीक है। गाय के गोबर की कैलोरीफिक वैल्यू होती है आपका नियर अबाउट कितनी थी, 6000 से 8000, ठीक है। फिर दूसरी आपकी दी गई है, ठीक है, कोयले की, नहीं कोयले की काय को दी गई है, दूसरी किसकी थी, काउडंग हो गया, काउडंग के बाद थी सॉरी लकड़ी की, ठीक है। लकड़ी की आपकी कैलोरीफिक वैल्यू दी गई है that is 17,000 से 22,000। फिर दी आपकी किसकी, कोयले की। सबसे ज्यादा गांव में क्या जलाया जाता है, गाय का उपला, उसके बाद लकड़ियां, लकड़ियां नहीं मिलती तब क्या जलाया जाता है, कोयला जलाया जाता है, ठीक है। कोयले की दी गई है आपकी 25,000 से 33,000। उसके बाद आपका दिए गया petrol, kerosene, diesel, petrol, kerosene और डीजल, इनकी कितनी है, 45,000, ठीक है। तो पेट्रोल, केरोसिन, डीजल इन सब की कितनी है, 45,000, ठीक है। Then आपका बायोगैस, ठीक है, बायोगैस की आपकी अलग अलग वेरिएट करती है, ठीक है, अलग अलग जगह की बायोगैस में कंसंट्रेशन अमाउंट अलग अलग होता है, 35,000 से 40,000, ठीक है। फिर दी है आपकी सीएनजी, एलपीजी, ठीक है, तो सीएनजी एलपीजी की आपकी बताई गई है 55,000, ठीक है। और लास्टली आपकी हाइड्रोजन की 1.5 लाख, ठीक है। अब इस हिसाब से बता दो क्या सही है। अच्छा एक और है सीएनजी, एलपीजी और प्योर मीथेन। प्योर मीथेन मतलब किसी के साथ नहीं हो, ना तो बायोगैस के फॉर्म में हो, केवल बायोगैस में आपका मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन सबका मिक्सचर होता है। प्योर मीथेन की आपकी 55,000 होती है। चलो तो इस हिसाब से क्या हो जाएगा, चलिए तो answer to this question will be C will be the right answer. Next thing is, हवा में जलाने पर, ठीक है, अगर आप जला रहे हो किसी भी चीज को तो आपको एज ए सपोर्टर क्या यूज करना पड़ेगा, ऑक्सीजन। विदाउट ऑक्सीजन बर्निंग हो ही नहीं सकती। हवा में जलाने पर मैग्नीशियम रिबन उत्पन्न करता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड, पानी और प्रकाश, मैग्नीशियम ऑक्साइड और गर्मी, मैग्नीशियम ऑक्साइड गर्मी और प्रकाश, मैग्नीशियम ऑक्साइड पानी और गर्मी।
तो अगर आप जला रहे हो चीजों को, दैट मीन्स आप क्या प्रोड्यूस कर रहे हो, ठीक है, फ्लेम रिएक्शन कॉज कर रहे हो, ठीक है, और साथ ही साथ में ये Mg मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा, साथ ही साथ में आपकी क्या निकलेगी, हीट निकलेगी और लाइट निकलेगी। C will be the right answer. Next thing is, वह पदार्थ जो ज्वाला से नहीं जलता है, ठीक है, तो the substance that does not burn with flame is LPG, camphor, dry grass, charcoal. Sir ये किस ईयर के क्वेश्चन है, ठीक है, ये ईयर के क्वेश्चन नहीं है। ईयर के क्वेश्चन करने के लिए पहले बेसिक तो बना लो। जो तुम लोग बोलते हो सर थ्योरी करा दो, थ्योरी का बेसिक बना रहा हूं तब तो ईयर के क्वेश्चन कर पाओगे। चलो, तो answer to this question will be charcoal without flame आपका बर्निंग होती है, ठीक है, इसमें कोई फ्लेम नहीं प्रोड्यूस होती है। D will be the right answer. Kapoor vapour से उड़ जाता है, अरे मेरी लाली माँ शेरा वाली है, तेरा शेर आ गया। यहाँ पे जो जल रहा था वो क्या जल रहा था, वो आग लगती हुई का हाथ पे आग लग रही थी। चलो, अगर किसी व्यक्ति के कपड़ों में आग लग जाए तो आग बुझाने का सबसे अच्छा तरीका क्या होगा? कपड़ों पर पानी फेंक दो, अग्निशमक यंत्र का उपयोग करो, व्यक्ति को ऊपर अग्नि कंबल से ढके, व्यक्ति को पॉलीथीन शीट से ढके। डेफिनेशन बताइए ना सर। शोभा कुमारी, किसकी, किस चीज की डेफिनेशन चाहिए तुम्हें? चलिए, answer to this question will be, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं बी या फिर सी कर लो, ठीक है। देखो B is also a good thing, आप अग्निशमक यंत्र यूज कर सकते हो, बट द थिंग इज होना भी तो चाहिए, है ना, होना भी तो चाहिए। हमारे घर में थोड़ी अग्निशमक यंत्र है, घर में आग लग गई, ठीक है, चाचा जल रहा है, अरे बचा बचा, आन दो अभी अग्निशमक यंत्र ला रहे, उसके बाद बुझाएंगे। तो उससे बढ़िया क्या करो, C will be the right answer. ठीक है, तो आप क्या करो, उस पर्सन के ऊपर क्या डाल सकते हो, ब्लैंकेट डाल सकते हो जिससे आग बुझ जाए। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का ज्वलन तापमान सबसे अधिक होना अपेक्षित है? मिट्टी का तेल का, पेट्रोल का, कोयले का, शराब का। सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन का डेफिनेशन, सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन कह रहा है a substance that does not burn with flame. ऐसा कौन सी चीज है जिसमें जलते टाइम पे आग नहीं दिखती है? अगर आप चारकोल को जलाओगे, बर्न करोगे तो फ्लेम्स नहीं दिखेंगी। इसकी क्या डेफिनेशन बताओ? बीपीएससी में मोर देन वन होता है सर। हाँ जी, बीपीएससी में मोर देन वन होता है। सेवेंटी सेवन का very good answer to this question will be C will be the right answer. देखिए वो आपसे पूछ रहा है हाईएस्ट हो क्या इग्निशन टेम्परेचर। देखो आइडियल फ्यूल क्या होते हैं, आदर्श ईंधन क्या होते हैं, एक तो इनको क्या होना चाहिए, हाई कैलोरिफिक वैल्यू होनी चाहिए और इनका लो इग्निशन टेम्परेचर होना चाहिए। लो इग्निशन टेम्परेचर मतलब थोड़ी सी भी आग दूं आग पकड़ ले। अब तुम कह रहे हो कि हाई इग्निशन टेम्परेचर पेट्रोल का होता है, बेटा पेट्रोल को तो हल्की सी भी दूर से चिंगारी दिखा दो भड़क जाती है। कोयले में तुम लेके ऐसे वो माचिस की दिया सलाई लिए बैठे रहता है, जल जा जल जा, तेरे को तेरे बाप की कसम है, जल जा जल जा, वो नहीं होता। फिर एक कागज लेते हो, अभी सर्दियां आ रही होगी, घर में सिगड़ी नहीं सुलगा रहे हो, ठीक है, अगर जल जा जल जा जल जा जल जा, बहुत देर में जलता है। उसके बाद तुम क्या करते हो, ऊपर थोड़ा सा केरोसिन डाल देते हो, फिर पकड़ाते हो, तुरंत आग लग जाती है। तो सबसे ज्यादा किसकी हो गई, कोयले की होती है। बीपीएससी में रॉन्ग रोल नंबर फील कर दिया, मेरा रिजल्ट आएगा नहीं। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से ज्वलनशील पदार्थों के बारे में सही कथन चुने। ठीक है, ज्वलनशील पेपर टू साइंस की क्लासेस कब से स्टार्ट की है आपने? मुझे टाइम हो गया, शुरुआत में मैं वो करवा रहा था जो प्रीवियस ईयर पेपर है, बट प्रीवियस ईयर पेपर के साथ दिक्कत ये हो रही थी बहुत सारे लोगों का कंसेप्ट ही नहीं है, तो कंसेप्ट ही नहीं है तो उन पेपरों को करा के का अचार डालूं मैं, पागल थोड़ी हूँ। उन आधे से यार लगी होगा ये क्या हो गया।
है ये सॉल्ट कैसे आ गया सॉल्ट? तो उसके लिए कंसेप्ट बना रहा हूं। तो अभी बेसिकली तुम्हें पहले सिक्स सेवन एट नाइन टेंथ के क्वेश्चन करा रहा हूं जिससे कंसेप्ट आ जाए, उसके बाद स्टार्ट करूंगा प्रीवियस ईयर। चलो, तो ज्वलनशील पदार्थ, ज्वलनशील मतलब इनफ्लेमेबल, इनफ्लेमेबल मतलब तुरंत आग पकड़ ले, हैं, और तुम लोगों के ऊपर पेट्रोल डाल के ऐसे छिड़क दे और तुरंत ऐसे ए, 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 ठीक है, तो तुरंत आग पकड़ लेगा पेट्रोल। तो उसकी क्या प्रॉपर्टी होगी? कम ज्वलन तापमान होगा, आसानी से आग नहीं पकड़ सकता। उच्च ज्वलन तापमान होगा, आसानी से आग पकड़ सकता है। कम ज्वलन तापमान होगा, आसानी से आग पकड़ सकता है। उच्च ज्वलन तापमान होगा, आसानी से आग नहीं पकड़ सकता। तो very good, answer to this question will be C will be the right temperature. Low ignition temperature, अरे ओ गधो, ठीक है, बी कैसे लगा रहे हो? हाई इग्निशन टेम्परेचर कैसे हो जाएगा? एक काम करना, तुम्हें अगर जिंदगी के मजे लेने हो, जिंदगी के मजे, पेट्रोल पंप पे जाना, ठीक है, पेट्रोल पंप पे जाना और पेट्रोल भरवाना, और उसी टाइम मुंह में डालना एक बीड़ी, और वहीं लाइटर जलाना। जो मजा आने वाला है जिंदगी का, ऐसा मजा तुम जिंदगी में नहीं देख पाओगे, कसम से बहुत मजा आ जाएगा, ठीक है। एक बार करके देखो प्रैक्टिकल, तब तुम्हें समझ में आएगा लो इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है, हाई इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है। पेट्रोल पंप पे जाओ, गाड़ी में पेट्रोल डलवाओ, ठीक है, उसी टाइम पे बीड़ी सुलगा के देखो, जिंदगी का असली मजा मिलेगा। मैं कह रहा हूं हाईली इन्फ्लेमेबल है, लिखा भी हुआ है यहां पे इन्फ्लेमेबल, वहां पेट्रोल पंप पे लिखा रहता है बड़े बड़े अक्षरों में हाईली इन्फ्लेमेबल, ठीक है, बहुत जल्दी आग पकड़ेगी। तुम लगा रहे हो हाई टेम्परेचर होना चाहिए, क्या दस घंटा लगता है क्या पेट्रोल को आग पकड़ने में? एक बार करके देखो। अच्छा ये नहीं कर सकते तो दूसरा काम करो, मुंह में पेट्रोल डालो, ठीक है, मुंह में पेट्रोल डालो, ठीक है, और ऐसे एक बोल पकड़ना, क्या बोलते हैं, फायर स्टिक, और ऐसे करना, ऐसे करके देखना, ठीक है, देखना क्या धुआंधार आग निकलेगी। बट चांसेस ये है कि वो आग ऐसे पकड़ते हुए मुंह में भी जा सकती है, बहुत मजा आएगा।
बी लगा रहे हो गधो। चलो, ईंधन का उष्मीय मान एक इकाई में व्यक्त किया जाता है जिसे कहा जाता है किलोजूल प्रति लीटर, किलोग्राम प्रति मिलीलीटर, किलोजूल प्रति ग्राम, किलोजूल प्रति किलोग्राम। जफर मुल्ला बेटा यही चल रही है कंसेप्ट, ये सारे कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। जो तुम्हारे लाइन से लिखे हुए हैं ना एनसीईआरटी में थ्योरी, उन्हीं को मैंने क्वेश्चन में डाल दिया। चलिए, तो answer to this question will be, भाई कैलोरीफिक वैल्यू किस में मापी जाती है? किलोजूल पर किलोग्राम में, ठीक है। तो D will be the right answer. Next thing is, Shyam चूल्हे पर आलू की सब्जी बना रहा था, उसे आश्चर्य हुआ जब उसने देखा कि तांबे का बर्तन बाहर से काला हो रहा था। इसका कारण हो सकता है ईंधन का उचित दहन, आलू की सब्जी का ठीक से ना पकना, ईंधन का अनुचित दहन, तांबे के बर्तन का जलना। सर करेक्शन नहीं होगा, नहीं होगा बेटा निशा रॉय, उन्होंने साफ साफ पहले ही बोल दिया था कि अपनी गलती के जिम्मेदार आप खुद ही होगे। चलिए, answer to this question will be that is C, improper combustion of fuel. देखिए C will be the right answer. देखो पहली चीज समझो, दो तरह के आपके क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन होते हैं, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड, संतृप्त, असंतृप्त। संतृप्त वो सारे के सारे होते हैं जिनमें आपका सिंगल बॉन्ड होते हैं, ऐसे C C C C C C C, ये संतृप्त है। असंतृप्त आपके होते हैं डबल बॉन्ड वाले या फिर ट्रिपल बॉन्ड वाले, है ना। अब देखो, जब कभी आप लोगों ने, जब कभी आप लोगों ने घर में एलपीजी जलाई होगी, घर में अपना क्या एलपीजी जलाई है, ठीक है, ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, है ना, मीथेन ही तो है भाई, C H four, C H four single bonded compound है, एलपीजी जलाई है ना, तो आपने देखा होगा ये एलपीजी ब्लू फ्लेम के साथ जलती है, देखा है कि नहीं? देखा है, सभी ने देखा है, नीली नीली बर्नर से नीली नीली लौ आती है।
एलपीजी ब्लू फ्लेम के साथ जलती है, देखा है हाँ या ना? नहीं देखा है तो अभी गैस में जाओ, जला के देखो, नीली नीली लौ निकलेगी, ठीक है। बट अगर आपके गैस के जो बर्नर है, गैस के बर्नर ब्लॉक हो, अगर गैस का बर्नर ब्लॉक हो तो ब्लॉकेज के टाइम पे ये कंप्लीट कंबशन है, ये पूर्ण ज्वलन है, ये पूर्ण ज्वलन है, ठीक है। ब्लॉकेज के टाइम पे आपका क्या होता है, इनकम्प्लीट कंबशन होता है, अपूर्ण ज्वलन होता है, अपूर्ण दहन होता है, ठीक है। और यही आपको येलो फ्लेम भी देता, पीले रंग, ठीक है। और इसी वजह से वही एलपीजी आपके बर्तन पे कालीक लगाने लगती है। नॉर्मली तुम नीली फ्लेम के अंदर अपना बर्तन डाल देना, दस घंटे तक पड़े रहने देना, काला नहीं पड़ता, ठीक है। बट अगर ब्लॉकेज हो, अगर ब्लॉकेज हो तो वो आपका क्या करने लगता है, वो काली लग, काला करने लगता है पूरा बर्तन को, ठीक है। और वो येलो रंग की फ्लेम होती है। तो अभी क्या चल रहा है, इनकम्प्लीट कंबशन चल रहा है, अपूर्ण ज्वलन चल रहा है। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स बहुत सारे होते हैं, ब्यूटीन हुआ, पेंटीन हुआ, ठीक है। पेंटीन शैम्पू की बात नहीं चल रही है। अगर आप इन्हें प्योर ऑक्सीजन दे दोगे, प्योर ऑक्सीजन, तो ये भी ब्लू फ्लेम के साथ जलेंगे। प्योर ऑक्सीजन दोगे ब्लू फ्लेम के साथ जलेंगे मस्त। बट अगर आप इन्हें एयर की प्रेजेंस में जलाओगे तो ये येलो फ्लेम के साथ जलेंगे। तो येलो फ्लेम के साथ ये इनकम्प्लीट कंबशन शो करते हैं, प्योर ऑक्सीजन के साथ ये कंप्लीट कंबशन शो करते हैं। क्लियर है? तो ये था कंसेप्ट। फ्लेम से क्वेश्चन आते हैं ये वाले, सैचुरेटेड कैसी लॉ देगा, अनसैचुरेटेड कैसी लॉ देगा, कंप्लीट कंबशन हो रहा है तो कैसी लॉ आ रही है। तो अभी आपका बर्तन काला पड़ रहा है तो ईंधन का कैसा चल रहा है, इम्प्रॉपर कंबशन, ठीक है, दैट इज क्या बोलते हैं, इनकम्प्लीट कंबशन चल रहा है, अपूर्ण दहन चल रहा है। क्लियर है? चलो तो मिलते हैं कल। Till then have a nice day, bye bye, good day, take care, thank you.